हेल दोस्तों, वेलकम बैक तो जटपर टॉइ टीवी, आज की वीटिवे मैं अन्बॉक्स और टेच करने वाला हूँ नर्फ जॉंबी स्ट्राइक ब्रेइन सॉब, बहुत ही खतरनाक टॉइ गन है गाइस, इसे हम जॉंबी को किल कर सकते हैं ऐसा यहाँ पर लिखा हुआ है, तो चलिए दोस्तों करते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग, देखते हैं यह गन कितनी खतरनाक है दोस्तों, जॉंबी स्ट्राइक सीरीज की यह मेरी सबसे फर्स्ट गन है, देखते हैं इसकी क्वालिटी और इसकी पावर कैसी है तो इस टॉइगन को मैंने खरीदा था Amazon से, यह रहा Amazon और इसका प्राइज है 2399, आप अगर इस टॉइगन को खरीदना चाते हो, तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है वहाँ से जाकर आप इस Nerf Brain Saw को खरीद भी सकते हो, दोस्तों आप लोगों के कहने पर मैंने मेरा गेमिंग चैनल भी बना लिया है, तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप मेरे गेमिंग चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते ह वहाँ पर भी मैं बहुत सारे लोगों को शौट आउट दूँगा और बहुत ही अच्छी अच्छी गेम्ज भी आपको खिल के बताऊंगा, तो देख सकते हो गाइस बड़ी ही कमाल की दिख रही है ये गन, तो इस Nerf Gun का सबसे बड़ी आट्राक्शन है, ये Saw, देख सकते ह किस तरह से यूज करना है ये भी बताऊंगा, तो देख सकते हो इस तरह के पैकेजिंग में आ जाती है हमें ये गन, और पीछे की और देख सकते हो इस तरह का है, तो चलिए दोस्तों बिनावक्तेश के फटाफट से इसकी कर लेते हैं, अन्बॉक्सिंग, तो इसको यहां स और यह रहे इसके बुलेट्स, यहां पर इसकी यूजर मैनुवल आप देख सकते हो दोस्तों, बहुत ही बड़ी यूजर मैनुवल मिलती है हमें इसके साथ, तो यहां से इसे ओपन कर लेते हैं, बहुत यची पैकिंग की है लोगोंने, तो यह आ चुकी है, बाहर हमारी न कैसी है इसकी कॉलिटी, ओ माई गॉड गाइस, देख सकते हो, कितोना जबरदस्त कलर है इसका, यहां पर औरेंज कलर, ग्रीन कलर, नीचे देख सकते हो, यहां पर वाइट कलर दिया गया है, अरे यार यह देख सकते हो गाईस, यहां पर एक स्कूडराइवर जैसा इसका, देख सकते हो, यहां पर लिखा है, नर्फ बुलकर, वायर, बहुत ही जबरदस्त डिजाइन है, और इसकी फिनिशिंग आप देख सकते हो, क्या बढ़िया फिनिशिंग है, तो इस नर्फ गन को आप यहां से लोड भी कर सकते हो, इस तरह से लोड करने का ही दिया ग तो यह देख सकते हो, इसे खेचना होता है में इस तरह से, यह वील ससे गुमने लगता है, यह वील को इस तरह से घुमा कर हम सारे जॉब़् управ को खतम भी कर सकते हैं दोस्तों इस गन से, बड़ी ही killar gun है देखने में, तो guys अभी हम बाहर सलकर इसे test भी करके देखेंगे इसकी aiming कैसी है और इसके अंदर power कैसा है तो यहाँ पे bullets load कर लेते हैं सारे के सारे bullets देख सकते हो green color के हैं तो यहाँ पे load कर लेते हैं तो एक और चीज मैं आपको बता ना भूल गया था guys यह रहा इसका handle इसे यहाँ पर attach करना होता है मैं इसे attach कर देते हैं इस तरह से यह बैठ चुका है इसका handle अभी देख सकते हो guys अभी बहुत ही बढ़ी बढ़ी गृप मिलती है इसे पकड़ने के लिए वाव बढ़ी कमाल की गने यार इस तरह की गन्तों मैंने आज तक बिलकुल भी नहीं देखी है तो चलिए दोस्तों भी चलते हैं बाहर इसका test भी करके देखेंगे लेट्स गो तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो और चार बुलेट्स भी डाल सकते हैं इसके अंदर टोटल एट बुलेट्स तक लगा सकते हैं तो इस तरफ देख सकते हो चार बुलेट्स लगाएं मैंने और इस तरफ भी चार बुलेट्स लगाएं अभी हम देखेंगे नर्व जॉम्बी ब्रेइन सौसे यह वाला थानोस नीचे गिरता है कि नहीं लास्ट वाली वीडियो में तो देखा हुगा आपने खतरनाक तरीके से यह नीचे गिर चुका था तो यह गन से भी ट्राइ करके देखते हैं यह गन गिरा पाती है कि नहीं हमारे थानोस को बहुत ही बुरी एमिंग है गाईस इस टॉइ गन की आप देख सकते हो क्योंकि बुलेट्स यहां साइड में लगी हुई है यह बुलेट्स नहीं से जाती नहीं है टार्गेट पर यार हेट्शोट लगी लेकिन यह गिरा नहीं नीचे पुछ नहीं हो रहा यार इसे तो माई डियर दोस्तों इसे मैंने कर लिया है पुरी तरीके से टेस्ट जब अपने पास नर्फ ब्रेंसौ है तो यार अपने को जॉम्बी से डरनी की कोई भी चिंता नहीं है एक भी जॉम्बी अपने सामने एक भी मिनिट नहीं टिक पाएगा तो अभी इस गन की रियालिटी के बारे में बात कर लेते गाई जब मैंने इसे टेस्ट किया था ये गन थानोस को तो नहीं गिरा पाई थी तो इसके अंदर पावर तो मुझे ठीक ठाक सी लगी दोस्तों आपको भी पता होगा थानोस को गिराना कोई मामूली बात नहीं है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा पावर फुल गन चाहिए इस गन की एमिंग मुझे उतनी ठीक ठाक नहीं लगी क्योंकि आप यहां पे देख सकते हो जो बुलिट्स रखने का स्लोट डिया गया है वो साइड में दिया गया है इस तरफ है और इस तरफ है इस वज़ा से हमें टार्गेट पर शूट करने में बहुत दिक्कट आती है गाईस और इसके अंदर जो bullets निकलती है बहुत यह organized तरीके से निकलती है पहले first वाली bullet यहां की निकलती है उसके बाद यहां की bullet निकलती है इसी तरह से series वाइस bullets निकलती रहती है इसके अंदर से तो इस वज़े से इसके अंदर aiming करना बहुत ही problem हो जाती है पर overall guys मुझे तो ये gun ठीक ठाक सी लगी क्योंकि यार इसका design आप देख सकते हो बहुत ही unique सा design है इस तरह की toy gun कहीं पर भी नहीं मिलेगी हमें तो इसका जो सामने जो saw दिया गया है न यार ये सबसे खतरनाक feature है इस toy gun के अंदर देख सकते हो यहाँ पर भी लिखा है brain saw बलकर इस saw से हम सारे zombies को खतम कर सकते हैं इस तरह से इस nerd gun की look, design और इसकी quality मुझे सबसे खतरनाक लगी दोस्तों आपको इस toy gun के अंदर सबसे अच्छा क्या लगा मुझे नीचे comment करके ज़रूर बता देना मेरी तो यह बहुत ही favorite gun हो चुकी है guys आपको यह toy gun कैसी लेगी यह भी मुझे नीचे comment करके ज़रूर बता देना तो चलिए अभी हम दे देते हैं shout out दोस्तों कल मैंने एक two-sided RC car की video डाली थी वो video आपने नहीं देखिए तो जाकर ज़रूर से देख लेना बड़ी ही कमाल की video बनाई है मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर सबसे पहला नाम आजाता है मनोच कुमार, अब्दुल खादिर, किरन धमेजा, सचिन कुमार, पांचाली दास, हेमंत, मदन भोमिक, पूर्निमा साहू, सुबरना दे, मोहित भालेकर, मालिनी विस्वास, रयान, विभोर, नवजीत, डेबलू ठाकूर तैंक्यू दोस्तो, इतने अच्छे कमेंट्स करने के लिए और दोस्तों आपको भी चाहिए शाट आट तो इस विडियो पर कर दीजे, लाइक, नीचे करदीजे, कमेंट, कमेंट करने के बाद आपका नाम भी जरूर से टाइप कर देना दोस्तों, तक कि मैं आपको ही जल्दी से जाकर गेमिंग चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, मैं वहाँ पर भी बहुत सारे लोगों को शाउट आउट देने वाला हूँ, और वहाँ पर बहुत ही अच्छी अच्छी गेम्स खेल कर डालने वाला हूँ, तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो यहीं पर हो